Hello everyone, my name is Vardhan Garg and I welcome you all to Magnet Brains. So भाई magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक हर कोर्स मिल जाएगा। You can ask for anything, you can ask for CBSE board, you can ask for state board, you can ask for NTSE, you can ask for Olympiads, you can ask for NCERT book या किसी फेमस ऑथर की बात करें कंसर्न सब्जेक्ट में, सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा हमारे प्लेटफॉर्म पे, मतलब या तो हमारे यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारे वेबसाइट पे या फिर हमारे ऐप पे, यहाँ मिल जाएगी आपको quality education and that too free of cost. Yes, you heard that right, free of cost. दो चैप्टर्स या दो वीडियोस की बात नहीं कर रहा हूँ भाई, कंप्लीट कोर्स सेट की बात कर रहा हूँ। कंप्लीट कोर्स सेट आपको मिल जाएगा free of cost. All you need to do is come and learn from these videos. तो गाइस आज इस Video में हम क्या सीखने वाले हैं? तो भाई आज इस Video में हम कवर करने वाले हैं image blending. तो हम आज इस Video में क्या देखेंगे, how to blend images. अब बेसिकली ब्लेंडिंग का क्या मतलब होता है? तो भाई देखो ब्लेंडिंग का बहुत सिंपल सा मतलब है how to add two images, how to combine two images. जैसे मेरे पास ये एक इमेज है, ये एक इमेज है, मैं कैसे इन दोनों इमेज को ओवरलैप कर सकता हूं, पिक्सल बाय पिक्सल एडिशन कर सकता हूं, that is what is blending, जो हम आज इस Video में सीखने वाले हैं कि किस तरीके से ये ब्लेंडिंग हम कर सकते हैं। बट अगेन ये Video स्टार्ट करने से पहले मैं बस आपसे कुछ चीजें चाहता हूं, which is कि यार आप लोग जाएं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा एक लिंक जो कि है कंप्लीट प्लेलिस्ट का of class 10th artificial intelligence. So class 10th artificial intelligence के कंप्लीट प्लेलिस्ट की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Go and check that out, click on that link, पूरी प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। उसमें सारे चैप्टर्स अवेलेबल है आपके artificial intelligence के, ठीक है। एंड ये जो हमारा चैप्टर चल रहा है, this is the last chapter which is open CV, sorry not open CV, sorry computer vision. हमारा लास्ट चैप्टर चल रहा है which is computer vision, है ना। और इसमें अभी फिलहाल हम देख रहे हैं ओपन सीवी टॉपिक, ठीक है, जो आपका पाइथन का प्रैक्टिकल चल रहा है, ठीक है। इस ओपन सीवी वाले टॉपिक्स को जैसे आप सर्च करोगे तो सारी टॉपिक्स लाइन से अलाइंड हो जाएंगे। अब इनिशियल की Video जरूर देखा रहा है ओपन सीवी की, because हम उसको बार बार यूज करेंगे। अब जैसे सपोज मैं किसी भी इमेज को रीड कर रहा हूँ, ठीक है, किसी भी इमेज को रिसाइज कर रहा हूँ, उसको डिस्प्ले कर रहा हूँ, तो वो सब इंपॉर्टेंट है कि आपको पहले से ही आते हों, क्योंकि अगर वो आप पहले से नहीं आते होंगे तो अगेन कंफ्यूजन होगा कि कैसे हो गया, कैसे कर दिया सर आपने। तो प्रीवियस Video सर आपने नहीं देखी तो प्लीज देख के आइए, because they are very very important. उन चीज़ें सारी इंटरलिंक्ड है और मैं कह भी नहीं रहा हूँ बहुत स्टार्टिंग से देख के आना, ओपन सीवी की स्टार्टिंग की वीडियोस देखा हो यार, मोर देन सफिशिएंट होगा ये सब चीज़ें सीख-, सीखने के लिए, समझने के लिए। तो प्लीज प्रीवियस Video जरूर दिखाइए। एंड उसी के साथ फटाफट शुरुआत करते हैं। I am expecting कि आप सुन के पुरानी वीडियोस देख के आएंगे एंड आपको चीजें पुरानी आती हैं और अब की कहानी आपको समझ में आएगी, ठीक है। तो हम बेसिकली देख रहे हैं image blending. तो image blending में हमें बहुत सिंपल सा काम करना है। बेसिकली ये एक इमेज है, ठीक है, ये एक इमेज है, है ना, और मेरे पास एक और इमेज है, ये मेरी दूसरी इमेज है, ठीक है। मैं थोड़ा गलत तरफ बना दिया एक्चुअली, थोड़ा सा मुझे इसको लेफ्ट अलाइन करना चाहिए क्योंकि रिजल्टेंट इमेज कहाँ बनाऊंगा फिर भाई मैं, है ना। इसको मुझे दूसरी इमेज से ऐड करना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा डायमेंशंस वगैरह सेम रहे, है ना, विड्थ और हाइट सेम रहे, उसमें गड़बड़ ना हो, ठीक है। तो जब मैं ऐसे एडिशन करूंगा तो होगा क्या, बेसिकली ये पिक्सल वैल्यू, इस पिक्सल वैल्यू को मैं ऐड करना चाहता हूं इस पिक्सल वैल्यू के साथ, ठीक है, मैं बेसिकली इन दोनों पिक्सल वैल्यूज के साथ एडिशन परफॉर्म करना चाहता हूं, और इससे फिर मुझे फाइनली क्या मिलेगा, इससे फिर मुझे फाइनली रिजल्ट सेट मिलेगा। इससे क्या मिलेगा भाई मुझे फाइनली, इन दोनों पिक्सल वैल्यूज को मैं ऐड करूंगा तो मुझे फाइनली क्या मिलेगा, मुझे फाइनली रिजल्ट सेट मिलेगा। ठीक है, अब आप कहोगे सर ये तो 255 के नीचे होनी चाहिए ना, पिक्सल वैल्यूज तो 255 के नीचे होनी चाहिए, ऐसे करेंगे तो यार 255 क्रॉस हो जाएंगी। यस, 255 क्रॉस हो जाएंगी। तो यहीं पे ध्यान रखते हुए दो चीज़ों का ध्यान रखा जाता है कि जब भी ये एडिशन हो, अब देखो दो टाइप के हमारे पास एडिशन है, which is NumPy addition. एक तो नॉर्मल से हम नमपाई एडिशन कर दें जो भी हम सीखेंगे, और एक ओपन सीवी का एडिशन है। बेसिकली इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ डिफरेंस क्या है कि ऐड करने के बाद जो पिक्सल वैल्यूज है उसको हैंडल किस तरीके से किया जा रहा है, वही इन दोनों में डिफरेंस है। अब जैसे मैंने दो पिक्सल्स को ऐड किया, 255 क्रॉस कर गए वो, तो अगर उसको हम मॉड्यूलो निकालते हैं, बेसिकली नमपाई में हम मॉड्यूलो निकालते हैं, उसका मॉड्यूलस निकालते हैं, मॉड्यूलस निकालते हैं, रिमाइंडर निकालते हैं और फिर वहां पे वैल्यू पुट करते हैं। और अगर ओपन सीवी में क्रॉस कर जाता है तो जो अपर बाउंडेड फिगर है वो हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। ये डिफरेंस है। अभी हम देखेंगे चल के डॉक्यूमेंटेशन में भी इसका एग्जांपल दिखाऊंगा और प्रैक्टिकली भी करके दिखाऊंगा। ऑल्दो इसको फीजिबल नहीं माना जाता, this is not feasible, ठीक है, this is not a good, this is not a good idea. NumPy addition करना is not a good idea, open CV addition करना is a good idea, ठीक है, ओपन सीवी एडिशन करना is a good idea, NumPy addition करना is not a good idea, क्योंकि इससे पिक्सल्स खराब कर हो जाते हैं आपकी। अब ओपन सीवी एडिशन करने के लिए दो फंक्शंस हमें प्रोवाइड करता है, which is C V two dot add. एक तो बहुत सिंपल सा है C V two dot add. अब बेसिकली दो पिक्स, दो आपको इमेजेस को ऐड करना है तो C V two dot add करके कर सकते हैं। एंड एक दूसरा फंक्शन आपके पास एग्जिस्ट करता है which is C V two dot add weighted, E I G H T E D, add weighted. तो बेसिकली ऐड फंक्शन क्या करेगा, सिंपल दो इमेजेस को पिक्सल्स को मतलब पिक्सल वाइज ऐड कर देगा। आपके पास ये ऑप्शन नहीं होगा या, या आपके पास कंट्रोल नहीं होगा कि क्या इमेज कितनी होनी चाहिए, इमेज का कितना कंट्रीब्यूशन, किस इमेज का कितना कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, ये नहीं रहेगा आपके पास ऐड में फैसिलिटी। बट जब आप ऐड वेटेड को रन करते हो, C V two dot add weighted को रन करते हो, तो जब आप इन दोनों इमेजेस को मर्ज कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, तो आपके पास ये कंट्रोल रहता है कि आप किस पर्टिकुलर इमेज के पिक्स या किस इमेज को बेसिकली आप क्या करना चाहते हो, प्रायोरिटाइज करना चाहते हो, किस इमेज को आप ज्यादा कंट्रोल देना चाहते हो, किस इमेज का चाहते हो कि जो यूज है वो ज्यादा से ज्यादा हो, तो ये आप कंट्रोल कर सकते हो with the help of this add weighted function. ठीक है, सो ऐड और ऐड वेटेड फंक्शन यहाँ पे एग्जिस्ट करता है, तो you can use it here like that. ठीक है, तो अब इसको ही हम प्रैक्टिकली देखेंगे। तो बेसिकली हम अभी चल के क्या देखने वाले हैं, अभी चल के हम दो इमेजेस उठाएंगे। इमेजेस भी बहुत इंटरेस्टिंग है, you will love it, definitely you love it. ठीक है, तो वो इमेजेस उठाएंगे, उनको हम नमपाई एडिशन करके देखेंगे, नमपाई एडिशन से क्या होता है।
प्रॉब्लम क्या आती है। अच्छा, साइमल्टेनियसली मैं आपको डॉक्यूमेंटेशन में भी बता दूंगा कि कैसे आप इन सब चीज़ों को फेच कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको देख, क्योंकि सिंपल सी बात है, डॉक्यूमेंटेशन अगर आपको पता है कहाँ पे कंटेंट मिलेगा, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन में ये पता है कहाँ मिलेगा, तो कभी भी कोई भी चेंजेस आते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आती है, अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन रीड करना आ गया, you would be good in programming. Coding में आप अच्छे तभी हो पाओगे, प्रोग्रामिंग में आप अच्छे हो तभी हो पाओगे जब आपको डॉक्यूमेंटेशन रीड करने आते हैं, तभी अलग अलग टेक्नोलॉजीज आप सीख पाओगे, ठीक है। तो वही चीज़ मैं आपको कराना चाह रहा हूँ, आपको मैं डॉक्यूमेंटेशन रीड करना मतलब रीड करना सिखाना चाह रहा हूँ बेसिकली, ठीक है। तो वही हम अभी फिलहाल डॉक्यूमेंटेशन में भी देखेंगे कि कहाँ पे क्या चीज़ दे रखी है, कैसे ओपनसीवी के फंक्शंस एक्सेस करने हैं, कैसे नमपाई करने हैं, ये ऐड फंक्शन क्या क्या लेता है, ये ऐड वेटेड फंक्शन क्या क्या लेता है, कैसे इनको यूज कर सकते हैं, वो सब हम आपको अभी फिलहाल प्रैक्टिकली दिखाएंगे, don't worry, ठीक है। तो सबसे पहले नमपाई एरे से शुरुआत करेंगे, नमपाई एडिशन कैसे करते हैं, उसके बाद फिर ऐड फंक्शन यूज करेंगे। ऐड में भी कहानी अलग अलग है कि दो इमेजेस को ऐड कर सकते हो, स्केलर्स को ऐड कर सकते हो, तो वो सब कहानी बताएंगे। फिर ऐड वेटेड में आपके पास बेसिकली ऑप्शन होगा कि आप दो इमेजेस को ऐड कर रहे हो तो उसमें किसको कितना आपको सिग्निफिकेंस देना वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, तो वो कैसे करना है वो भी आपको दिखाएंगे। तो वो सब अभी हम आगे देखेंगे। So just wait and watch for the practical part, ये सब चीजें सीखने के लिए। थियोरेटिकल इसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिकली ही हम सीखेंगे कि प्रैक्टिकली हम ये सब चीजें कैसे कर सकते हैं। तो फटाफट let's not waste our time, फटाफट चलिए मैं इसमें कंप्यूटर स्क्रीन पे प्रैक्टिकली आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से आप image blending कर सकते हैं, कैसे आप एक इमेज को दूसरे इमेज के साथ मर्ज कर सकते हैं। अच्छा, मर्जिंग भी दो अलग अलग टाइप के, मतलब बेसिकली जब भी आप मर्जिंग कर रहे हो ना, वो भी अलग अलग टाइप के एग्जिस्ट करते हैं। फिलहाल हम ब्लेंडिंग की बात करें, फिलहाल हम एडिशन की बात कर रहे हैं। आप यही पिक्सल्स का एडिशन अलग लेवल पे भी कर सकते हो, वो क्या है वो हम आगे आने वाले वीडियोस में देखने वाले हैं। फिलहाल हम एडिशन देखने वाले हैं, how to add one pixel value to another, ठीक है। So let's dive into the computer screen. Okay guys, so अब आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और क्या देखने वाले हैं, देखने वाले हैं कि भाई किस तरीके से हम image blending कर सकते हैं। image blending का एक बेसिक तो मैं आपको इंट्रोडक्शन बता ही चुका हूं कि क्या होती है image blending. फॉर नो यहाँ पे हम थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे कि image blending क्या है और किस तरीके से हम कर सकते हैं वो चीज़, ठीक है। तो यहाँ मैंने आप लोगों के लिए दो इमेजेस निकाल रखी है, इंटरेस्टिंग सी इमेजेस हैं दोनों, ठीक है। तो first one is of Deadpool, ठीक है, मार्वल कैरेक्टर डेडपूल, तो ये पहली इमेज है आपकी, and the second image is of Ghost Rider, ठीक है। सो अब इन दोनों को हम ब्लेंड करेंगे। अब ब्लेंडिंग का मतलब क्या भाई, एक दो दूसरे को मिक्स करना, ठीक है। अब ये मिक्सिंग एक्चुअली में आप डायरेक्ट नमपाई एडिशन से कर सकते हो, मतलब नमपाई एडिशन कर दो, that is more than sufficient, इससे ब्लेंडिंग हो जाएगी। बट वहां पे क्या होता है, पिक्सल्स ब्रेक हो जाते हैं कुछ हमारे, क्यों होते हैं अभी आपको समझाते हैं, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में लेके चलता हूं और मैं समझाता हूं आपको। तो normal NumPy addition is not good, तो इसके लिए आपके पास फंक्शन एग्जिस्ट करते हैं दो, which is add and add weighted. तो अब वो क्या करते हैं वो हम डिटेल में यहाँ पे समझेंगे कि बेसिकली क्या उनका यूज है। मतलब हम देख तो चुके हैं क्या है, बट अब हम प्रैक्टिकली उसको समझेंगे कैसे। अच्छा, इसी चीज को मैं आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पे भी दिखाता हूँ, बट पहले यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बना लूंगा जिसको मैं नाम दूंगा ओपन सीवी डैश करके, and this is your basically what, image blending, ठीक है, this is image blending.
आ, शायद दोनों का नाम चेंज हो गया। Okay that should not be the thing. ये तो मेरी इमेजेस वाला फोल्डर था ना। ओके, शायद दोनों सेलेक्ट होके दोनों के नाम चेंज हो गए थे। ठीक है, मैंने इस फोल्डर को इसके अंदर डाल दिया and this is the thing. यहाँ पे मेरे पास इमेज है और यहीं पे मैं ओपन सी वी, मतलब बेसिकली यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं वी एस कोड ओपन कर लूँगा। तो इस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर open C V image blending के अंदर मैंने वी एस कोड ओपन कर लिया है। गेट स्टार्टेड बंद कर देंगे, इसको नीचे कर देंगे एंड एक बार मैं इसका डायमेंशन जरूर चेक कर लूँगा क्योंकि डायमेंशन में चेंज मतलब देखना भूल गया। So dimensions are 1920 cross 1080, okay, 1920 cross 1080 and this is what, this is 1920 cross 20। Very good, दोनों के सेम डायमेंशन से मेरे लिए बहुत सही रहेगा। ठीक है, दोनों के सेम डायमेंशन से क्योंकि तो मेरे लिए कहानी बहुत अच्छी ही रहने वाली है। चलो कोई नहीं, अभी फिलहाल आपको बताता हूँ क्यों सही रहने वाली है। अब यहाँ पे सपोज मैंने ओपन किया तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा python underscore file dot P Y, python file dot P Y, इसको बंद कर देंगे और यहाँ पे अब हम image blending देखने वाले हैं। तो यहाँ मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो इंपोर्ट कर लूंगा C V two, C V two को इंपोर्ट कर लिया मैंने, तो सी वी टू मेरी इंपोर्ट हो गई। अब मैं बेसिकली इमेज रीड करूंगा, तो एक मेरा डेडपूल है, एक मेरा घोस्ट राइडर है, तो उसी नाम से मैं इसको करूंगा अभी। तो एक मेरा थॉर, सॉरी not Thor, क्या थॉर क्यों लिख रहा हूं मैं, एक मेरा डेडपूल है, डेडपूल है, डेडपूल is equals to क्या है मेरा C V two dot I M read, और इसमें हम रीड करने वाले डेडपूल को बेसिकली, ठीक है। एंड फिर ये है ghost rider, ghost rider rider. अच्छा, वेरिएबल के नाम में हमेशा कोशिश करिएगा कि जब भी आप दो चीजें डालें नाम में, है ना, टू टू वर्ड्स आते हैं, तो हमेशा पहला स्मॉल डालें, नेक्स्ट कैपिटल डालें, है ना। It is a good practice, camel case कहते हैं इसको, ठीक है। This is C V two dot I M read, ठीक है। अब बेसिकली मैं इनके जरा जो पाथ्स हैं वो डाल देता हूँ। तो डेडपूल का मैंने एक रिलेटिव पाथ कॉपी किया और डेडपूल में डाल दिया, ठीक है। और घोस्ट राइडर का रिलेटिव पाथ कॉपी किया, घोस्ट राइडर में डाल दिया, ठीक है। इसको बंद कर लेंगे वापस। तो ये मेरा घोस्ट राइडर और डेडपूल मेरा क्या हो गया, इंपोर्ट होके रीड हो चुका है। अब इसको जरा शो करते हैं। So I M show function run करेंगे, so not I M show, C V two dot I M show function run करेंगे एंड इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे this is my Deadpool, है ना, this is my Deadpool, right. So this is my Deadpool and इसका नाम होगा डेडपूल पूल, है ना, डेडपूल हो गया। And next is my C V two dot I M show. Next क्या है मेरा यार, नेक्स्ट है बेसिकली मेरा ghost rider, ghost underscore rider and this would be ghost rider, ठीक है, वेल एंड गुड। अब इसके वेट की डाल देंगे फटाफट, C V two dot wait की इन्फिनाइट अमाउंट ऑफ टाइम के लिए वेट कर लीजिए and C V two dot destroy all windows डाल देंगे, है ना। अब let me run it.
अब देखो this is the situation situation is what it is too big है ना? ऑल तो मेरी स्क्रीन पे फिट हो जा रहा है but it is too big ठीक है, मैं समझ नहीं पाऊँगा कहानी को बहुत ज़्यादा बेटर तरीके से। इट इज़ टू बिग ठीक है? सो रादर क्या करना चाहिए मुझे? मुझे जो है इसको छोटा करना चाहिए। अब मैं जो कह रहा था ना सेम डायमेंशन से मुझे फ़ायदा है तो सेम डायमेंशन से क्यों फ़ायदा है मुझे बेसिकली मुझे फ़ायदा इसलिए है बिकॉज़ मैं अब उसको रिसाइज कर सकता हूँ और रिसाइज में मुझे आ, अलग से साइज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। अलग से साइज़ डालने के बजाय मैं सीधे सीधे इसमें कह दूँगा कि यार मुझे जो है एक्स का आधा चाहिए वाई का आधा चाहिए। मतलब हम रिसाइज वाला एफ़ एक्स वाला एफ़ और एफ़ वाई वाला कहानी करेंगे। तो चलो इसको मैं फटाफट नाम दे दूँगा कि ये मैंने रीड किया था है ना? मैं मतलब रीसाइज करके अलग वेरिएबल बना दिया इसको मैं कर दूँगा रीड ठीक है? और इसको भी मैं कर दूँगा read ghost rider read basically कि मैंने इसको रीड किया। और अब इसको यहाँ पे हम रिसाइज मारेंगे फटाफट। तो मैं करूँगा यार डेडपूल रीड नहीं है बेसिकली ओह सॉरी डेडपूल रीड नहीं है बेसिकली ये। ये डेडपूल है नॉर्मल है ना? Deadpool and this would be like this would be like cv2 dot resize resize है ना? और यहाँ पे हम डेडपूल रीड पास कर देंगे डेडपूल रीड पास कर देंगे, है ना? और यहाँ ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पास कर देंगे इनिशियल साइज़ बेसिकली है ना? एंड अब हम डालेंगे f x basically f x would be zero point five नहीं ज़ीरो पॉइंट सेवन डालते हैं मतलब हमें आधा भी नहीं करना, वो बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा। F y is equals to zero point seven basically तो हमने ये डाला एंड इसी को कॉपी पेस्ट मार दूँगा मैं यहाँ पे। Okay sorry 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 यहाँ कॉपी पेस्ट मार दूँगा and this would be your ghost rider this would be your ghost rider read नहीं ghost rider that's it resize भी करेंगे क्या? घोस्ट राइडर रीड को। घोस्ट राइडर है ना घोस्ट राइडर रीड एंड आधा मतलब हमने पॉइंट सेवन पॉइंट सेवन करा तो अब जब मैं इसको रीड करूँगा so that is the this is the perfect size for me है ना? This is actually the perfect size मैंने इसको यहाँ पे सेट मारा और इसको यहाँ पे सेट मारा and these are completely fine एक दूसरे पे परफेक्टली मैच हो रहे हैं। ठीक है so this is a good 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 size है ना? परफेक्ट है, दिख भी रहा है परफेक्टली एंड चीज़ें सही है। ठीक है सो बढ़िया। अब इसमें हम देखने वाले भाई बेसिकली क्या? ब्लेंडिंग अब ये मैंने रीड कर लिया है so this was the reading part है ना? परफेक्टली रिसाइज करके रीड करके शो कर लिया है तो this is the perfect part तो रीडिंग हो गया। अब नेक्स्ट जो हम आगे बढ़ने वाले हैं that would be my image blending है ना? तो अब यहाँ से हम शुरू करने वाले हैं क्या? image blending अब यहाँ से कुछ कहानी उठाएँगे बट उससे पहले देखते हैं। तो पहले सबसे पहले तो मैं आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पे लेके चलता हूँ। तो this would be open C V dot O R G है ना? So open C V dot O R G मैंने ओपन किया, ठीक है? तो इस तरीके से आप open C V dot O R G open करिए एक्सेप्ट कर लीजिए if you want accept the cookies ठीक है?
चलो इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे, ट्यूटोरियल्स पे चलेंगे, ठीक है। नीचे आएंगे, गिटहब दिखेगा, डॉक्यूमेंटेशन दिखेगा, ट्यूटोरियल्स पे क्लिक करेंगे। ट्यूटोरियल्स पे क्लिक करेंगे, ये खुल जाएगा। मेन पेज पे क्लिक करेंगे, मेन पेज पे आ जाओगे आप। फिर पाइथन ट्यूटोरियल, मतलब थर्ड ऑप्शन जो है ना, open C V dash Python tutorial, उस पर क्लिक करेंगे। This would be the scene. इसके बाद आपको जी you I features पे जाना है, G U I features in open C V, ठीक है। Most probably here is the thing, नहीं here is not the thing, आपको वापस जाना है, ठीक है, ट्यूटोरियल पे वापस जाना है, नीचे आना है, कोर ऑपरेशंस पे जाना है, yes core operations is the thing, core operations पे जाना है और यहाँ पे फिर ये arithmetic operations and images on images दिख रहा है, you need to open this. तो जैसे आप ओपन करोगे you will get this. अब यहाँ पे क्या है, learn several arithmetic operations on images like addition, subtraction, bitwise operation. अब बिटवाइज ऑपरेशन हम बाद में देखेंगे, फर्स्टली जो हम देखने वाले हैं that is the addition part, है ना। तो एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन देखते हैं। Okay, so learn about the function cv dot add and cv dot add weighted, इन दोनों का हम यूज अभी देखने वाले हैं कि क्यों हम यूज करते हैं, कैसे ये आपके नमपाई एरे से अलग है। अब देखना जरा, just understand the thing. Now you can add two images with the OpenCV function, ठीक है, दो हम इमेजेस को ऐड कर सकते हैं OpenCV function cv dot add की मदद से, और simply by the NumPy operation res is equals to img1 plus img2, मतलब रिजल्टेंट है, ये रिजल्ट है या रिजल्टेंट है, है ना। इमेज वन और इमेज टू को डायरेक्टली numpy एडिशन कर दीजिए, दैट्स इट. आप इस तरीके से ऐड कर सकते हो। Both images should be of the same depth and type, और the second image can just be a scalar value. तो या तो आप दोनों से इमेज को सेम डेप्थ और सेम टाइप कर लो, या फिर दूसरी जो इमेज है वो सिंपल स्केलर वैल्यू ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Now there is a difference between OpenCV addition and NumPy addition. अब OpenCV addition और NumPy addition में डिफरेंस है, मतलब ये जो हम डॉट ऐड करके कर रहे हैं this is your OpenCV addition, and ये जो हम कर रहे हैं this is your NumPy addition. Now OpenCV addition is a saturated operation. OpenCV क्या है, ध्यान रखिएगा इस चीज का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। OpenCV addition क्या है, एक सैचुरेटेड ऑपरेशन है, while NumPy addition is a modulo operation. और NumPy addition क्या है, मॉड्यूल ऑपरेशन। अब इसका क्या मतलब जरा समझिएगा। अब देखो सिंपल से यहाँ पे आपको कोड दे रखा है कि या तो आप x प्लस वाई कर लो, है ना, या फिर आप C V dot X Y कर लो, है ना। अब इन दोनों में देखो बहुत सिंपल से एग्जांपल इन्होंने यहीं पे दे रखा है, ठीक है। 250 और 10 को, 250 और 10 को मैं ऐड कर रहा हूं, 250 और 10 को जब मैं ऐड करता हूं तो अगर मैं डॉट ऐड फंक्शन लगाऊंगा, basically CV dot add function लगाऊंगा, then what will happen, 250 और 10 ऐड होंगे, जो भी आंसर आएगा रिजल्टेंट उसको अपर ब्रैकेट डाल दिया जाएगा विच इज 250। जैसे ये ब्रैकेट इसने क्रॉस किया, मतलब 255 क्रॉस किया, तो इसको हमने 255 ही प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये व्हाइट ही रहा बेसिकली। बट जब आप x प्लस वाई करते हो तो ये एक मॉड्यूल ऑपरेशन होता है कि 250 प्लस 10 करेंगे तो 260 आ रहा है। अब 260 को 255 हम राउंड ऑफ नहीं कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि इस 250 को 256 से डिवाइड करो और जो रिमाइंडर बचे वो रिमाइंडर यहाँ पे डाल दो। तो that is the modulo operation. बीच में मॉड्यूलो ऑपरेशन साइन भी दिख रहा है आपको। अब आपको पता है मॉड्यूलो साइन क्या होता है, मॉड्यूलो साइन के बेसिक हमने पाइथन में देख रखा है, बेसिक पाइथन में। तो this is the difference between आपका your OpenCV addition and your NumPy addition. ये दो डिफरेंस हैं। अब ये तो इन्होंने थ्योरेटिकली दे रखा है कहानी कि होता क्या है बेसिकली। ये सैचुरेशन है और ये बेसिकली क्या है, ये मॉड्यूल ऑपरेशन है, सिंपल सी बात है। अब इसको प्रैक्टिकली भी अभी हम समझेंगे कि क्या डिफरेंस होता है। Now this will be more visible when you add to images, stick with OpenCV functions because they will provide a better result. तो जब आप इसको करके देखोगे तो बेटर समझ में आएगा। अभी आपको करके मैं दिखाता हूं। और ये कह रहे हैं कि आप OpenCV functions को ही यूज करो because ये बेटर रिजल्ट आपको देंगे। ठीक है, अब ये क्या है image blending, वो हम बाद में सीखेंगे। पहले काम क्या करते हैं, पहले मैं आपको जरा ये नमपाई एडिशन करके दिखाता हूं कि what will happen if we'll just directly edit. तो मैं image blending से बेटर मैं यहां पे डाल सकता हूं नमपाई एडिशन, नमपाई एडिशन। ठीक है, सो नमपाई एडिशन हम फिलहाल सीख रहे हैं क्योंकि ब्लेंडिंग तो हमने स्टार्टिंग में डाली दी है फाइल का नाम, तो हम इसमें नमपाई एडिशन सीखते हैं। Now what would be NumPy addition? तो इसके लिए पहले मुझे दो इमेजेस चाहिए होंगी, तो मैं यहीं से कॉपी करता हूं चीजें और कुछ डिलीट मार दूंगा जो मुझे काम की नहीं है। ठीक है, तो देखो पहले मैंने इमेज को रीड किया, फिर उसको रिसाइज किया, फिर रीड किया, फिर रिसाइज किया, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे पास। ठीक है, अब इसके बाद कहानी यह है कि यार मुझे ये दो रीडिंग पार्ट की जरूरत नहीं है। ठीक है, और इस, इसको मैं नाम दे दूंगा घोस्ट राइडर एंड डेडपूल। ठीक है, घोस्ट राइडर एंड डेडपूल नाम दे देंगे और यहां से ये भी हटाएंगे। ठीक है, और हम मैं डाल दूंगा यहाँ पे result, basically R E S U L T result. Now result is equals to would be what? Would be Deadpool plus Ghost Rider. तो मैं डेडपूल और घोस्ट राइडर को ऐड कर देता हूँ। ठीक है, सो घोस्ट राइडर प्लस नहीं, रीड नहीं, रिसाइज वाला करना है, घोस्ट राइडर प्लस डेडपूल, डेडपूल। तो घोस्ट राइडर और डेडपूल को ऐड किया, रिजल्ट आया, and this result I would display. Let's see what would be the answer. ये रिजल्ट का आंसर क्या आने वाला है, let's see what would be the result set. तो जैसे ही मैं इसको रन करूंगा, जस्ट ओके, कुछ गड़बड़ हुई, हाँ, now there is okay okay okay, I got the thing, I got the thing, I got the thing. ऊपर का कमेंट नहीं किया भाई हमने, दिस इज द प्रॉब्लम। ठीक है, अब नहीं आनी चाहिए प्रॉब्लम। अब जरा इसको रन करते हैं, जस्ट सी द डिफरेंस है ना, जस्ट सी द थिंग। आपने डेडपूल और घोस्ट राइडर को मर्ज तो कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, that is a, that is a perfect addition. But if you will observe, आपको कहीं कहीं पिक्सल्स खराब होते हुए देखेंगे, जैसे कि this area, this pink area, ये पिक्सल्स खराब हो रहे हैं, ये पिक्सल्स खराब हो रहे हैं, ये पिक्सल्स यहाँ के खराब हो गए, ये खराब हो गए, दिस इज द खराब पार्ट, ये खराब पार्ट है। तो इनमें क्या हुआ है, पिक्सल्स आपके खराब हो गए। तो नमपाई एडिशन में जब आप करते हो, so what you get is basically वो मॉड्यूलो ऑपरेशन की वजह से यू ऑलवेज ऑब्जर्व कि कहीं कहीं पिक्सल्स आपके खराब हो गए और वो इमेज को आपको खराब करके दे रहे हैं। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे इन्होंने इमेज पूरी क्या कर दी, ये पार्ट को पूरा खराब कर दिया, इस पूरे पार्ट को खराब कर दिया है, ये पूरा पार्ट खराब हो गया, ये पूरा पार्ट खराब कर दिया। तो नमपाई एडिशन में ये प्रॉब्लम होती है कि इमेज आपकी खराब सी हो जाती है। So it is always a good practice to do what? It is always a good practice to use add function, क्योंकि ऐड फंक्शन से आप कहानी बहुत इजीली परफॉर्म कर पाओगे और अच्छा रिजल्ट सेट आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है, तो ये नमपाई एडिशन समझ में आया आपको, नमपाई एडिशन से क्या प्रॉब्लम होती है, नमपाई एडिशन कैसे कर सकते हैं, वो सब आई होप इज क्लियर। अब जरा चलते हैं और देखते हैं कि what is basically image blending. Now this is also image addition. Basically blending का क्या मतलब है? ब्लेंडिंग मतलब इमेज एडिशन ही है, but different weights are given to images in order to give a feeling of blending और ट्रांसपेरेंसी। बट आप क्या कर सकते हो, अलग-अलग इमेजेस को वेट दे सकते हो ताकि आपको और ज्यादा फील आए ब्लेंडिंग का, है ना, या ट्रांसपेरेंसी का। तो images are added as per the equation given below. ये आपको image blending की वो दे रखा है और इसको आप करते किससे, ऐड वेट की मदद से करते हो। अब ये ऐड वेट हम जाके देखेंगे आगे, बट पहले और देखो यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा रिजल्ट सेट भी दे रखा है कि आप इन दोनों को कंबाइन करो, आपको ऐसी इमेज देखने को मिलेगी। तो yes, this is the function. आप ऐड और ऐड वेट यूज करोगे तो दिस वुड, मतलब इस तरीके से इमेज देखने को मिलेगी। तो वो भी हम देखते हैं। पहले, पहले फिलहाल क्या करते हैं, फिलहाल तो पहले ऐड फंक्शन देखते हैं। तो सी वी डॉट ऐड में ओपन कर लूंगा, ठीक है, क्योंकि NumPy addition was simple, but cv dot add के हमें पैरामीटर्स जानने होंगे। तो इस तरीके से कोई भी फंक्शन का आपको पैरामीटर जानने हैं, just open it, that's it. तो ऐड फंक्शन का देखो यहाँ पे आपको दे रखा है पाइथन का code, cv dot add, cv क्यों दे रखा है, क्योंकि उन्होंने इंपोर्ट किया cv2 को एज cv, तो इसलिए यहाँ पे cv दे रखा है। तो cv dot add करेंगे, पहला सोर्स इमेज डालेंगे, सेकंड सोर्स इमेज डालेंगे, और उसके बाद ऑप्शनल है, उसके बाद डालने की जरूरत भी नहीं है। तो हम डायरेक्टली करेंगे। देखो हमें अभी फिलहाल मास्क के बारे में जाना नहीं है, डी टाइप पे जाना नहीं है, डी एस टी पे जाना नहीं है, क्योंकि ये हमको आउटपुट करके भी वही दे रहा है, डेस्टिनेशन इमेज, ठीक है। तो आप फिलहाल क्या करो, सोर्स वन और सोर्स टू को बस डॉट ऐड में डाल दो, that's it, that is more than sufficient for now. तो हम वही करने वाले हैं और जरा करके दिखाता हूं आपको मैं, ठीक है। सो ये नमपाई एडिशन आपको समझ में आ चुका है आई होप, है ना। अब इसको कर लूंगा मैं कॉपी, इसको कर दूंगा कमेंट, है ना। So this was your NumPy addition. Now next is basically what? This is next is basically, uh, cv2 dot add function, F U N C T I O N. तो cv2 dot add function को हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे पेस्ट कर दिया मैंने। अगेन डेडपूल को रीड किया है मैंने, डेडपूल को रिसाइज किया है मैंने, घोस्ट राइडर को रीड किया है मैंने, घोस्ट राइडर को रिसाइज किया है मैंने। अब जो रिजल्ट सेट मैं बना रहा हूं, बस ये डिफरेंस है कि मैं अब रिजल्ट सेट को ये नमपाई एडिशन से नहीं बना रहा हूं, रादर देन दिस मैं करने वाला हूं क्या, मैं cv2 का आपका ऐड फंक्शन कॉल करने वाला हूं। So what I will do is I will write cv2 dot dot add function, cv2 dot add function. तो मैंने ऐड फंक्शन को कॉल कर दिया cv2 dot add function, और अब यहां पर जो मैं डालने वाला हूं that is basically what, that is both the images जिसको मुझे ऐड करना है। तो first would be Deadpool, Deadpool and the next would be Ghost Rider, next would be Ghost Rider. तो डेडपूल और घोस्ट राइडर डाल के मैंने डॉट ऐड फंक्शन कर दिया है एंड ये रिजल्ट सेट में सेव हो गया डीएसटी में एक तरीके से, और रिजल्ट सेट को मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ, वही सेम फंक्शन है, बस क्या हुआ है सीवी डॉट ऐड हुआ है, rather than just addition, NumPy addition, मैंने डॉट ऐड फंक्शन रन किया। Now just see the difference, what you'll observe is this thing. अब देखो ना, this is looking pretty interesting ना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कोई पिक्सल्स फट नहीं रहे हैं, कोई पिक्सल्स खराब नहीं हो रहे हैं, किसी भी पार्ट में कोई भी पिक्सल आपको खराब होता हुआ नहीं दिखेगा।
ऑल तो यहाँ पे आप ये देखोगे यार ये घोस्ट राइडर तो बिल्कुल छुप सा ही गया यार, बहुत थोड़ा सा दिख रहा है, ठीक है। ये डेडपूल अच्छा दिख रहा है, डेडपूल का पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग और उभर के आ रहा है, बट ये घोस्ट राइडर तो यार हमारा गायब ही हो गया है, है ना। तो यस, आप जब नॉर्मल एडिशन, अच्छा इसी में आपको इवन स्विच करके भी दिखाता हूं, अगर if I switch the thing, मतलब let me copy this, let me okay सुनो सुनो, पहले एक काम करते हैं जरा इसका थोड़ा सा नाम चेंज करते हैं ताकि दोनों चीज को मैं डिस्प्ले कर सकूं। So this is Deadpool and Ghost Rider, and या एंड भी ऐसे ही लगा लेते हैं हम, अंडरस्कोर वाला, है ना। And this is ghost Ghost Rider. So this is Deadpool underscore Ghost Rider. और अब जो नेक्स्ट मैं प्रिंट करने वाला हूं that is basically what, that is, ठीक है, इसके बाद है ये। अच्छा दोनों एक साथ नहीं आएंगे, दिक्कत पता है क्या है, तो एक काम ये करो ना, इसको हम हटा ही देते हैं, रुक जाओ, बल्कि कमेंट क्यों कर रहे हैं हम, इसको डिलीट ही मारते हैं, दोनों साथ में नहीं आएंगे नहीं तो। एक काम करते हैं, this is result set one and this is result set two, result two बनाएंगे, रिजल्ट टू बनाएंगे और इसमें वही C V two dot add function call करूंगा मैं, बट यहाँ पे डेडपूल और घोस्ट राइडर को करने के बजाय यहाँ पे घोस्ट राइडर एंड डेडपूल को करने वाला हूं मैं, Ghost Rider and Deadpool, Deadpool and Ghost Rider को करने के बजाय मैं घोस्ट राइडर एंड डेडपूल को करने वाला हूं बेसिकली, ठीक है। और यहाँ पे मैं दो चीजें प्रिंट करूंगा, that would be result set one and result set two, this would be result one, this would be result two, ठीक है। And just let me show you कि क्या डिफरेंस आता है बेसिकली। ओके एक मिनट जरा मैं कंफर्म कर लूँ कि मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं करी। Deadpool Ghost Rider, Ghost Rider Deadpool, yes, okay let me just show you this, ठीक है। जरा इसको देखिएगा इन दोनों में, ओके शायद मैंने विंडो, हाँ ओके नाम अलग नहीं किया तो इस वजह से वो दोबारा प्रिंट भी नहीं हुआ, ठीक है। Deadpool Ghost Rider, Ghost Rider Deadpool, okay मैंने शायद वो भी कंफर्म नहीं किया, एक second, sorry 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 for that, ठीक है। डेडपूल को घोस्ट राइडर के साथ मर्ज किया तो डेडपूल घोस्ट राइडर है, और घोस्ट राइडर को डेडपूल के साथ मर्ज किया तो घोस्ट राइडर डेडपूल है। रिजल्ट सेट वन डाल रहे हैं, रिजल्ट सेट टू डाल रहे हैं, डॉट ऐड को सही किया है हमने, ओके सही है, अब सही है। Now let me just print this. Okay, now just see the difference. Do you find any difference? You won't find any difference क्योंकि एक्चुअली में है ही नहीं। You won't find, Deadpool में कोई अंतर दिख रहा है? No, you will, you won't find any difference in Deadpool. Ghost Rider में कोई अंतर दिख रहा है? No, you won't find any difference in Ghost Rider as well. बिल्कुल सेम सी इमेज है, वैसे बहुत क्यूट सी लग रही है इमेज ये, ठीक है। घोस्ट राइडर पे रेड कलर पे आकर भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। So this is looking cool and you won't find any difference, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब हो क्या रहा है बेसिकली, एक इमेज को दूसरी इमेज के साथ मर्ज किया जा रहा है, पहली इमेज का 50% लिया जा रहा है, दूसरी इमेज का 50% लिया जा रहा है, उसको मर्ज कर दिया जा रहा है। अब this happens when we basically merge the things, है ना। तो जब मैं बेसिकली घोस्ट राइडर और डेडपूल को मर्ज करता हूं तो this happens. Okay, now what to do other than this? क्या हम कंट्रोल कर सकते हैं कि कौन सी कौन सी इमेज कितनी डिस्प्ले होनी चाहिए? क्या हम ये कह सकते हैं यार डेडपूल डोमिनेट कर रहा है, we don't need Deadpool to dominate, we need Ghost Rider to dominate. हम घोस्ट राइडर से चाहते हैं कि यार तुम डोमिनेट करो, डेडपूल से नहीं चाहते तुम डोमिनेट करो। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? क्या हम इन इस इमेज का ये सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी चीज कितनी डिस्प्ले होनी चाहिए? एक्चुअली में yes, we can do that. और यहीं पे आता है एड वेटेड, ठीक है। तो जो एड वेटेड image blending वाला पार्ट आपको दिखेगा, image blending के अंदर आपको यही दिखेगा, this is also image addition but different weights are given. But यहां पे क्या हो रहा है, डिफरेंट वेट्स गिवन। अच्छा, अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है ऐड और नम्पाई एडिशन में, तो वो भी एक बार मैं आपको दिखाई देता हूं मर्ज करके एक साथ, ठीक है। कैसे दिखा देता हूं, रुको। तो मैं कॉपी करूंगा इसको, ठीक है, और यहां पे मैं डाल दूंगा basically numpy numpy addition and numpy addition and OpenCV addition, या versus OpenCV addition, versus OpenCV addition, ठीक है, NumPy addition versus OpenCV addition. यहाँ पे बस मैं इसको पेस्ट कर दूंगा बेसिकली, कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं करना है मुझे, मुझे बस दो रिजल्ट सेट चेंज करने हैं NumPy addition and इसमें। तो यहाँ रिजल्ट सेट वन बनेगा, यहाँ पे नॉर्मल से NumPy addition कर दूंगा क्योंकि इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, है ना, ये चीज़ सबको समझ में आई चुकी है। तो यहाँ पे मैं कर दूंगा घोस्ट राइडर प्लस डेडपूल, है ना, यहाँ पे मैं ये कर दूंगा, यहाँ पे डॉट एडिशन करूंगा, यहाँ पे बेसिकली अच्छा डिफरेंस क्या रहेगा, यहाँ पे थोड़ा सा नाम चेंज कर देंगे, this is NumPy addition, है ना, and this is basically what, this is OpenCV addition, OpenCV addition. तो result set one, result set two, and let me run it, you will get this thing. तो अब जरा दोनों में डिफरेंस देखो, यहाँ के पिक्सल्स देखो, यहाँ के पिक्सल्स देखो, just see the beauty, OpenCV addition की beauty and just compare the beauty of NumPy addition. You will observe the thing, I told you ना, आप खुद ही ऑब्जर्व कर पाओगे, खुद ही डिफरेंस देख पाओगे, ठीक है। You will see the thing, OpenCV ये है, ये आपका NumPy addition है, OpenCV NumPy, OpenCV NumPy, you will see the difference. देखो पिक्सल्स फटते हुए दिख रहे हैं ना आपको, है ना, वो पिंक कलर, ब्लूइश कलर जो डेडपूल के पास ब्लूइश कलर है, पिंकिश कलर जो घोस्ट राइडर में है, you can see basically कि जो आपके पिक्सल्स फट रहे हैं। अब सी this blending, ये कितना ब्यूटीफुली ब्लेंड हुआ है, कोई पिक्सल्स फट नहीं रहे हैं, प्रॉपरली आपको चीजें यहाँ पे दिखेंगी, समझ में आएंगी, ठीक है। मतलब ये दिखेगा कि हाँ ये ब्यूटीफुल ब्लेंडिंग है, ये बहुत डर्टी सी ब्लेंडिंग है, ठीक है। So this is the difference between NumPy addition and your normal addition, OpenCV addition.
ठीक है, अब इसी में ये चीज समझ में आ गई ना, डिफरेंस समझ में आ गया आपको कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। So this difference is I hope completely clear, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, NumPy edition versus OpenCV addition, so this is completely clear. अब जो नेक्स्ट चीज आप देखोगे यहाँ पे, next is your image blending. This is also image addition but different weights are given to images. तो अगर आपको वेट्स प्रोवाइड करने हैं कि यार एक इमेज इतनी दिखनी चाहिए, दूसरी इमेज इतनी दिखनी चाहिए, you can do that in order to give a feeling of blending और ट्रांसपेरेंसी। तो ब्लेंडिंग और ट्रांसपेरेंसी की फीलिंग देने के लिए images are added as per the equation below. तो इक्वेशन आपको दे रखी है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है basically g x is equals to one minus alpha f f naught x plus alpha f one x. I know अभी आप छोटे हो, अभी आपको ये मैथमेटिकल फंक्शन अजीब सा लग रहा होगा, but in eleventh and twelfth you would be familiar with this function और बहुत यूज्ड हो जाओगे फंक्शंस कैसे, ठीक है। Now varying alpha from zero to one you can perform a cool transition between one image to another. Now here I took two images to blend. The first image is given a weight of 0.7 and the second is given a weight of 0.3, है ना। Cv dot add weights applies the following equation to the function. तो ये particular function apply करने के लिए you can use what? You can use basically cv dot add function. यहाँ पे दे भी रखा है, here this gamma part is 0, है ना, यहाँ पे फिलहाल गामा पार्ट को 0 लिया गया, we can also take that 0, but अभी हम आगे देखते हैं। So this is basically the situation. अब मैं क्या करूंगा, cv dot add weight खोल लूंगा, ओपन कर लूंगा, ठीक है। cv dot add function आपका ये ओपन हो गया जो हम अभी फिलहाल यूज करने वाले हैं। Now just read this function कि ये बेसिकली क्या करता है, dot add weighted. Now cv dot add weighted Python का कोड ये रहा, cv dot add weighted. इसमें सबसे पहले सोर्स 1 डालना है, अल्फा डालना है, सोर्स 2 डालना है, बीटा डालना है, and then gamma is compulsory, ठीक है। ये गामा बेसिकली यही वाला गामा है, है ना। देखो यहाँ अल्फा बीटा आपको क्लियर हो जाएगा, this is alpha, ठीक है, this is alpha, this is beta, ठीक है, एंड this is gamma. अब देखो ये जो वन माइनस अल्फा क्यों दे रखा है, because हमेशा ध्यान रखना अल्फा प्लस बीटा का सम 1 होना चाहिए, अल्फा प्लस बीटा का सम 1 होना चाहिए, मतलब it should be the thing कि इमेज 1 और इमेज 2 जो कंट्रीब्यूट कर रही है ये पार्ट है। अगर इमेज 2 आधा कंट्रीब्यूट कर रही है और इमेज, इमेज 1 आधा कंट्रीब्यूट कर रही है, इमेज 2 भी आधा कंट्रीब्यूट कर रही है, so that would be 0.5 and 0.5, alpha would be 0.5, beta would be 0.5। तो एक तरीके से अल्फा आपने 0.5 लिया तो 1 माइनस अल्फा आपका, uh, 0.5 ही आएगा। लाइक that only अगर सपोज आप चाहते हो यार अल्फा सो इमेज 1 डोमिनेट करे तो आपने इमेज 1 को ले लिया 0.7 ले सकते हो, then this would be 1 minus 0.7 which would be 0.3। This should be remembered. अगर ये आप 0.7 लोगे so this should be 0.3, 1 minus 0.7 करके लोगे, है ना। And the last part is basically gamma, it is the saturation thing, ठीक है। अब क्या है देखते हैं अभी। सो, आपने C V two dot Add weighted function call किया, इसमें सोर्स वन दिया, अल्फा प्रोवाइड किया कि कितना सी इमेज वन का, मतलब सोर्स वन जो इमेज वन है ना उसका कितना वेट होना चाहिए। फिर सोर्स टू दिया आपने, ये इमेज टू है, इसका बीटा आपने प्रोवाइड किया तो इसका कितना वेट होना चाहिए। नेक्स्ट is gamma. अब गामा बेसिकली क्या, आगे देखते हैं। इसके बाद डीएसटी और डी टाइप है, डी टाइप पे हम जान नहीं रहे, डेस्टिनेशन वाले पे फर्क नहीं पड़ता हमें क्योंकि अभी डेस्टिनेशन में हमें मिल जाएगी। फिलहाल हमने वो चीज तो सीखी नहीं है तो अभी फिलहाल उसमें नहीं जा रहे। Now calculates the weighted sum of the two arrays, तो वेटेड सम है ना, तो वेटेड सम कोई कैलकुलेट करता है बेसिकली, ठीक है। So the function add weighted calculates the weighted sum of the two arrays as follows, इसकी मदद से करता है। तो source one into alpha plus source two into beta plus gamma, ठीक है, और इसको सैचुरेट करके आपको मतलब मिलेगा basically destination. Now where I is the multi-dimensional index of array element, in case of multi-channel arrays, each channel is processed independently. The function can be replaced with a matrix expression like this. Matrix expression से भी आप कर सकते हो, source 1 into alpha plus source 2 into beta plus gamma. Now saturation is not applied when the output array has the depth of this. You may even get result of an incorrect sign in the case of overflow. ठीक है, चलो फिलहाल देखते हैं। Source one is the input image, alpha is the weight of the first image, source two is the second image, ठीक है, है ना। अच्छा यहां देखना, second image, second input array of the same size and channel numbers as source one. तो सोर्स वन का जो साइज है वही सोर्स टू का भी साइज होना चाहिए। मैंने कहा था ना सेम साइज है, अच्छी बात है, हमको रिसाइज नहीं करना पड़ेगा, सीधे सीधे हम उसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, F X by two F Y by two कर सकते हैं। तो वही यहाँ पर भी हो रहा है, ठीक है। और साइज सेम होना चाहिए, साथ में चैनल्स का भी जो नंबर है, दोनों source one and source two का जो चैनल्स हैं वो भी सेम होने चाहिए। Beta is the weight of the second array, जो सेकंड एरे, जो सेकंड इमेज आपने लिया उसका वेट कितना होना चाहिए, वो कितना कंट्रीब्यूट करेगा। And gamma is the scalar added to each sum. Gamma क्या है, वो स्केलर वैल्यू है जो हर सम के बाद, हर सम करने के बाद ऐड किया जाएगा। If you want you can give that, नहीं देना कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेस्टिनेशन इमेज आपको ये दे रहा है, डी टाइप आपको ये दे रहा है, ठीक है। तो इसीलिए क्योंकि ये जो गामा आप ऐड करने वाले हो, ठीक है, हर एडिशन के बाद, तो यहाँ पे वही चीजें रखिए कि वी आर एडिंग जीरो, हम ओरिजिनल हर एडिशन के बाद जो आउटपुट एग्जैक्टली वही पास कर रहे हैं, हम कुछ और एक्स्ट्रा एडिशन करने की कोशिश नहीं कर रहे। That is what they are saying, ठीक है। अब जरा इसको फटाफट हम रन करके आपको दिखाते हैं कि बेसिकली क्या होने वाला है। अब उसको हम देखने से पहले, मतलब बेसिकली इस ओपन मतलब एडिशन को देखने से पहले हम एक काम करते हैं। अब जैसे इन्होंने कहा था कि अरे एक स्केलर को बेसिकली ऐड कर सकते हो, if you want आप सीवी में बेसिकली एक स्केलर भी ऐड कर सकते हो। हाँ, जैसे कि मैं ऐड फंक्शन कहाँ गया, where is add function, okay here is add add function. तो यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, ऐड में calculates the pre element sum of two arrays और an array and a scalar. तो ये तो दो एरेज को सम कर सकता है या फिर एक एरे और एक स्केलर को सम कर सकता है। तो एरे में स्केलर भी ऐड करके देखते हैं कैन we do that, और जब करेंगे तो क्या होगा, ठीक है। तो एक काम हम यही करते हैं कि यार ऐड फंक्शन जो देख रहे थे ना इसी के अंदर देखते हैं हम, ठीक है, बेसिकली इसी के अंदर देखते हैं कि इसके अंदर क्या होगा। तो ये मैंने कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट मार दिया है। अब इसको हम अनकमेंट करके देखते हैं।
मैंने कर दिया यार इसको अनकमेंट, और अब मैं करूंगा क्या, मैं हटा दूंगा ये घोस्ट, या फिर हटाना क्यों है, इसको रखने दो, है ना। फिलहाल हम करेंगे क्या, बस ये जो रिजल्ट वन निकालेंगे, ये डेडपूल में हम एक बेसिकली स्केलर वैल्यू ऐड करेंगे और यहाँ पे घोस्ट राइडर में ऐड करेंगे, that's it, that will be the difference. Now let's see, let us see. तो जैसे सपोज यहाँ पे, और यहाँ पे डाल भी देते हैं कि ये डेडपूल है और ये डेडपूल नहीं है, ये डिफरेंट डेडपूल है, डिफरेंट डेडपूल, ये अलग सा डेडपूल है अपना, है ना। और ये भी घोस्ट राइडर है बट ये डिफरेंट घोस्ट राइडर है, ठीक है, डिफरेंट घोस्ट राइडर है हमारा ये, ठीक है। चलो let us do that. Scalar addition डालते हैं, तो स्केलर एडिशन क्या डाल दें, पहले तो जीरो ही डाल देते हैं। देखो जीरो डालोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, it would be just the same output आपको मिल जाएगा, जो इमेज थी पहले वही इमेज मिल जानी चाहिए। देखो वही ओरिजिनल इमेज मिल गई आपको, क्योंकि आपने जब ये किया तो इसमें कोई अंतर नहीं पड़ा वैल्यूज में बेसिकली, है ना, तो कोई पिक्सल वैल्यूज में फ़र्क पड़ा ही नहीं है। तो ये आपके नॉर्मल ही पिक्सल्स आ गए हैं, तो इससे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, ठीक है। तो आपको डाल के क्या देखना है, आपको डाल के देखना है कुछ डिफरेंट चीज़ें, which is which is यहाँ पे डालो यार आप फिलहाल क्या डालें अपन, पचास डाल के देखिए, चलो पचास ही डाल के देखते हैं, let's see कि फिफ्टी पे क्या होगा, फिफ्टी एडिशन पे क्या होगा। तो जैसे ही मैं इसको देखूंगा तो just see there is a difference, है ना, you will just see a difference कि हाँ पिक्सल वैल्यूज में फर्क तो पड़ा, डल हो गया है रेड, रेड जो ब्राइट रेड था that is now dull red. ये भी अगर आप देखो तो इसमें भी डिफरेंस आया थोड़ा सा पिक्सल वैल्यूज में, there is a difference, है ना, डिफरेंस you will observe, ठीक है। थोड़ी सी और बड़ी वाली, ये वाइटिश की तरफ जाता जाएगा क्योंकि मैं जीरो मतलब सॉरी मैं वाइटिश कलर का वो कर रहा हूँ ना, तो वाइटिश की तरफ चला चलता चला जाएगा। अगर मैं इसमें सपोज 150 ऐड कर दूँ then see what will happen, तो ये ट्रांसपेरेंट होता जा रहा है एक तरीके से, you can you can say that. Suppose 150 add करते हैं, let's see what will happen. 150 addition करने पे जस्ट सी, तो कलर ही बिल्कुल चेंज हो गया है। 150 एडिशन करते ही there is a change in colour, बिल्कुल चेंज ही हो गया कलर, ठीक है। तो आप इस तरीके से, अच्छा इसमें इमेज कोई फट नहीं रहा है, पिक्सल्स कोई भी फट नहीं रहे हैं, बढ़िया पिक्सल्स आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, परफेक्ट पिक्सल्स है, ठीक है। तो इस तरीके से if you want आप कभी भी क्या कर सकते हो, आप कभी भी ब्लेंडिंग कर सकते हो, बेसिकली ऐड कर सकते हो इमेजेस, कोई भी स्केलर वैल्यू ऐड कर सकते हो। 255 ऐड कर दो जरा, let's see, ये 255 ऐड, जीरो तो करके देख लिया हमने, 255 ऐड करके देखते हैं, एक्सट्रीम वाइट ऐड कर देंगे तो क्या होगा। तो अगर यहाँ मैंने 255 ऐड कर दिया then what will happen, तो ये बिल्कुल ही चेंज कलर हो चुका है, है ना, ये तो कतई ही चेंज हो चुका है कलर। इमेज गायब नहीं हुई, इमेज में मत सोचना इमेज गायब हो जाएगी, बट कलर काफ़ी चेंज हो गया है ना। चलो बढ़िया, तो स्केलर एडिशन समझ में आ गया, what will happen अगर हम स्केलर्स ऐड कर देंगे उसमें। तो, तो मैं ज़रा इसको सेपरेट कर देता हूँ यहाँ से, है ना। ये हमने देखा, यहाँ से देखा क्या, scalar addition, array plus scalar, ठीक है। तो स्केलर वैल्यू और एरे को एडिशन करते हुए देखा हमने, नमपाई वर्सेस ये देख लिया। अब हम नेक्स्ट जो देखने वाले हैं that is image blending.
image blending, ठीक है, image blending देखने वाले, और मोस्ट मोस्ट ऑफन इसको हम फंक्शन यूज करेंगे C V two dot add W E I G H T E D weighted, है ना। Just let me cross check the spelling if it is correct, यहीं से कॉपी करके मैं डाल देता हूँ। अच्छा, ऐड के नीचे ही ऐड वेटेड भी है, है ना, तो आप यहीं से कॉपी मार सकते हो। Let me copy it and just paste it here. हम तो क्रॉस चेक कर रहे हैं। डब्ल्यू ई, अच्छा कैपिटल डब्ल्यू नहीं डाला, ये गलती करी, W E I G H T D, सही है ना ये स्पेलिंग? हाँ सही तो बनाई, चलो <laughs> आगे बढ़ते हैं। अब इमेज रीड करें ज़रा, तो ज़रा ऊपर वाले ही उठा लेते हैं ज़रा यहाँ से, है ना, इसी को उठा ले, this would be helpful to me. तो यही उठा के मैंने पेस्ट मार दिया, परफेक्टली फाइन। इमेज डेडपूल की रीड करी, रिसाइज करी, घोस्ट राइडर की रीड करी, घोस्ट राइडर की रिसाइज करी, ठीक है। अब रिजल्ट सेट बना रहे हैं हम बेसिकली, है ना। अब यहाँ से कोई फर्क नहीं पड़ता आप क्या यूज़ करते हो, है ना, हमें एक ही इमेज बहुत रहेगी। So what I do is I just result print करेंगे हम, ठीक है, रिजल्ट वन भी नहीं, रिजल्ट प्रिंट करेंगे, ठीक है। और यहाँ डाल देंगे ब्लेंडेड इमेज, ये ब्लेंडेड इमेज है, और इसमें अलग अलग वैल्यूज डालेंगे बेसिकली हम, ठीक है। So don't worry about that. चलो C V two dot add weighted open कर लेंगे। अब देखो matrix one alpha, matrix two beta and then gamma. So matrix one add करते हैं तो matrix one would be what, that would be Deadpool, Deadpool and इसको अभी फिलहाल हम 0.5 ले लेते हैं, 0.5। फिर Ghost Rider, Ghost Rider this is as well 0.5। और फिर अभी फिलहाल गामा को मैं ले लेता हूँ 0 एंड गामा की वैल्यूज अभी हम चेंज करेंगे। And we would just see the difference कि बेसिकली जो ये ब्लेंडिंग हो रही थी, अभी यहाँ पे जो ब्लेंडिंग हो रही थी इसमें और जो नीचे ब्लेंडिंग हो रही है उसमें क्या डिफरेंस है। तो एक काम करते हैं, दो रिजल्ट तो बना ही लेते हैं, रिजल्ट वन हो गया ये, ठीक है, और एड वेट करके एक बार हम बना लेंगे, ठीक है, ब्लेंडेड इमेज और एडेड इमेज, है ना, एडेड फंक्शन की इमेज। तो यहाँ पे डाल देंगे एडेड इमेज, एडेड इमेज, और यहीं पे बस मैं करना क्या वाला हूँ basically I will do just a simple thing, copy paste, ठीक है, एड वेटेड की जगह डालेंगे एड, एंड ये डेडपूल तो एज इट इज रहेगा, घोस्ट राइडर की जगह आ जाएगा ये चीज, ठीक है, फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ दिक्कत है ना, ये टू है और ये टू है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले एड वेटेड की मदद से मैंने किया, जिसमें मैंने 0.5 और 0.5 डाला, ठीक है। मतलब हम ये देखना चाह रहे हैं बेसिकली जब हम ऐड फंक्शन लगाते हैं क्या 0.5 0.5 एडिशन होता है वो देख रहे हैं। डेडपूल एंड घोस्ट राइडर है, ब्लेंडेड इमेज मेरे पास आया रिजल्ट वन, क्योंकि वहाँ डॉक्यूमेंटेशन में ऐसा कुछ स्पेसिफाइड नहीं, तो हम क्रॉस चेक करके देखते हैं। एडेड इमेज में ये रिजल्ट टू आ गया, ठीक है। Let me just print this, Okay, just observe the thing कि actually this is not 50-50, है ना। If you will observe actually this is not 50-50, इनमें काफी डिफरेंस है, ठीक है। अगर आप इसमें और इसमें देखो, there is quite a difference between the colour, although same सा दिखेगा, मतलब बैकग्राउंड कलर में अंतर है, देखो बैकग्राउंड कलर में अंतर है, ठीक है, ऑल्दो वो काफी सेम है, ठीक है। मतलब एक तरीके से आपने इसमें बस ऊपर से वैल्यू चेंज मार दी, that is the thing, but हाँ 50-50 एडिशन ही हो रहा है, मोस्ट मतलब क्वाइट you will say कि यार यार 50-50 एडिशन ही हो रहा है, ठीक है। सिर्फ एक रेड का जो बैकग्राउंड में रेड का है उसका डिफरेंस है बस, मतलब बेसिकली ये डार्क रेड हो गया है, थोड़ा सा मैं कहूँगा कि इसको ब्लर साइड कर दिया गया है, ट्रांसपेरेंट कर दिया गया है, और वो पूरा ब्राइट कलर दिख रहा है, that is the only difference. But हाँ 50-50 एडिशन ही हुआ है, 50-50 एडिशन टाइप ही होता है, ठीक है। अच्छा, that could be the scene because of zero gamma values, इसकी वजह से भी अंतर आ सकता है, ठीक है। अब जरा थोड़ी बहुत और डिफरेंस देखते हैं कहानी में, ठीक है। So what we can do is, paste किया मैंने, अब हम ये हटाएंगे, रिजल्ट सेट हटाएंगे, रिजल्ट टू हटाएंगे, इसको रिजल्ट कर देंगे, इसको भी रिजल्ट कर देंगे, and will see what will see कि अगर मैं इसमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डालता हूँ then what will happen. अब जैसे मुझे घोस्ट ये डेडपूल को डोमिनेट नहीं कराना है, मैं चाहता हूँ घोस्ट राइडर डोमिनेट करे, तो मैंने इसको डाल दिया 0.3 और इसको डाल दिया 0.7, तो ये अब डोमिनेट करने वाला है। घोस्ट राइडर की इमेज ज़्यादा हो जाएगी। देखो अब इसका हाथ वाथ दिखने लग गया, पहले नहीं दिख रहा था ये हाथ, पहले हाथ नहीं दिख रहा था, अब ये हाथ दिखने लग गया और ये डोमिनेट कर रहा है। अब जो घोस्ट राइडर है वो डोमिनेट कर रहा है एंड डेडपूल जो है फीका बढ़ चुका है, ठीक है। तो डेडपूल डल हो गया है, घोस्ट राइडर डोमिनेट कर रहा है। आप इसको और डोमिनेट करा सकते हो इफ यू वांट, है ना। अगर आप और डोमिनेट कराना चाहते हो तो आप और वैल्यू बढ़ा दीजिए उसकी, वो डोमिनेट कर जाएगा। तो 0.7 से 0.9 कर दो, बट हाँ वैल्यूज अलग नहीं रखनी है, ठीक है, सम 1 होना चाहिए, नहीं रखेंगे तो देखते हैं क्या होगा। अब देखो डेडपूल बहुत ज़्यादा फीका पड़ गया है, घोस्ट राइडर बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, बिल्कुल ब्राइट निखर के आ रहा है घोस्ट राइडर, है ना, और डेडपूल बिल्कुल फीका सा पड़ गया है। समझ में आया चीज़? तो दिस इज द थिंग. अच्छा, इसी में अगर मैं ऐसा करूं कि अब डेडपूल को डोमिनेट कराते हैं, घोस्ट राइडर को हाइड कर देते हैं, तो क्या करते हैं यहाँ पे 0.7 डालते हैं and this would be 0.3, ghost rider को डल कर दिया, डेडपूल को ब्राइट कर दिया, then you will see this, ठीक है, this is the situation, this is the output basically. ये आपका कब आ रहा है, जब आप 0.7 रख रहे हो डेडपूल को, घोस्ट राइडर को बहुत कम कर दिया आपने, ठीक है। अच्छा, इसमें आप और वैल्यूज भी बढ़ा सकते हैं इफ यू वांट, आप और वैल्यूज बढ़ा दीजिए बेसिकली, विच वुड बी आप इसको 0.1 कर दो एंड इसको 0.9 कर दो बेसिकली, ठीक है। Then if you will do this, तो देखो, ओके सॉरी, ये तो हमने पुराना वाला ही कर दिया, इसको 0.9 करना, उसको 0.1 करना है, इसको हमें कम करना है घोस्ट राइडर को, डेडपूल को बढ़ाना है। तो जैसे डेडपूल देखिए बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, घोस्ट राइडर बिल्कुल छुप ही गया है पीछे बेचारा, ठीक है, खत्म ही सा हो गया है, ठीक है। So that is the thing. तो डेडपूल ब्राइट है एंड घोस्ट राइडर थोड़ा सा डल हो गया है।
ठीक है, ओके। अब जरा थोड़ा सा सैचुरेशन भी चेंज करके देखें, let's see कि अगर सैचुरेशन वैल्यू मतलब बेसिकली ये सैचुरेशन नहीं मतलब गामा वैल्यू चेंज करेंगे, saturation is not a good term for that, gamma value change करके देखते हैं। तो गामा वैल्यू अगर हम चेंज करते हैं then what would be the scene, let's see. तो अब जैसे है यार घोस्ट राइडर मतलब डेड पूल तो अच्छा नहीं लग रहा है, 0.5 और 0.5 ही करते हैं फिलहाल हम, ठीक है। 0.5 0.5 पे इस तरीके से डिस्प्ले हो रहा था इमेज, है ना, बढ़िया सी। अब क्या करते हैं हम गामा वैल्यू को बढ़ाते हैं, इसको कर देते हैं सपोज 50, then see what will be the difference. तो अब ये थोड़ा वाइटिश की तरफ चला गया, कलर क्या हो गया, थोड़ा सा व्हाइट कलर की तरफ हो गया। अगर आप देखो तो ये सैचुरेट डार्क था, अब लाइट सा हो गया, व्हाइट कलर आ गया इसमें, और घोस्ट राइडर बहुत निखर के आ रहा है बेसिकली इसके अंदर, है ना। तो आप इसमें और ज्यादा भी वैल्यूज गामा की चेंज कर सकते हो if you want, whatever you want. तो अगर आप चाहो तो यहाँ पे 150 डाल दो, तो 150 डालोगे तो there would be a massive change, बहुत ज़्यादा वाइट किश कलर हो गया है, ठीक है। और अगर 255 करोगे तो शायद डिसअपियर सही हो जाए, पूरा ही वाइट हो जाए बेसिकली, ठीक है। वो तो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम सिचुएशन हो जाएगी। Let me just show you that as well कि अगर वो करेंगे तो क्या होगा। 255 डाल दिया मैंने, then okay white image आ गई, बहुत ज़्यादा सैचुरेट वाइट कलर आपने डाल दिया गामा, ठीक है। ओके नेक्स्ट अगर मैं इसी में 50 रखूं बट या 150 रखूं इस बेसिकली, बट यहाँ 0.7 डाल दो डेड पूल, then okay. पहले मैंने गड़बड़ करी एक्चुअली, पहले मुझे सिर्फ आपको ये दिखाना चाहिए कि अगर मैं इसमें 0 डाल दूं then what will happen. 0 में क्या है देखो, 0 में कुछ इस तरीके की इमेज है, ये है डार्क रेड कलर आ रहा है उभर के, ठीक है, डेड पूल डोमिनेट कर रहा है, ठीक है। ओके मैंने आपको थोड़ा सा गड़बड़ करवा दी, मतलब यहाँ पे 0.3 डालना चाहिए था वैसे मुझे, ठीक है। चलो अभी वो दिखाते हैं वो चीज़। और ये 150 डाल दे then what will happen, तो ये 150 डालेंगे, so this would be the scene, इस तरीके से है। ये वाइटिश बैकग्राउंड पे आ गया बहुत ज़्यादा, ठीक है, ये वाइटिश बैकग्राउंड पे आ गया, ठीक है। तो आप इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के लिए भी चेक कर सकते हो। अब थोड़ा सा जरा चेंजेस मारते हैं, which is कि अब जैसे अभी हमने देख ही लिया ऑल the, but ये मैं बताने वाला था, which is कि अगर मैं इसमें वैल्यूज में 0 1 का सम ना रखूं then what will happen. अगर इनका सम 1 ना रहे then suppose जैसे ये 0.9 है, इसको भी 0.9 कर दिया मैंने और इसको भी 0.9 कर दिया, then 0.9 0.9 क्या अंतर है, कुछ एरर आने वाला है? एरर नहीं आएगा, आपका परफेक्टली चल जाएगा कहानी, ठीक है। एरर नहीं आया, परफेक्टली चल गई कहानी, ठीक है। क्या इवन इसको मैं 1 से ज्यादा भी डाल सकता हूँ? Let's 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 let us check that as well. क्या मैं इसको 1 से ज्यादा डालूं तो कोई प्रॉब्लम? मैं अगर यहाँ पे इसको या 1 1 ही डाल दूं then कोई प्रॉब्लम? 1 1 डाल दूं तो अगर सपोज मैंने इसको 1 1 डाल दिया then कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, it is perfectly visible, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। ओके 1 1 के अलावा और ज़्यादा वो कर दूं मैं, वैल्यूज बदल दूं, मतलब और ज़्यादा कर दूं बेसिकली, which is मैं इसमें फाइव फाइव डाल दूँ वैल्यूज, फाइव फाइव लेगा क्या ये? Let's see, five five values लेगा क्या? तो ये फाइव फाइव पे भी दे रहा है वैल्यू, है ना। But if you will see, अब बहुत ज़्यादा पिक्सल्स ख़राब हो चुके हैं पाँच पाँच पे, ठीक है, पाँच पाँच पे बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। So it is always preferable कि आप उसको ज़ीरो से मतलब छोट वन से छोटा ही रखो, बट अगर आप चाहो तो उसको ज़्यादा डाल सकते हो, टू टू डाल दें, डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, that is completely fine, ठीक है। अच्छा, ऑल दो अभी तक जो भी हम चेंज देख रहे हैं that is, that is that is basically इसके साथ, बट हमें इसके साथ नहीं देखना, हमें बिना फिफ्टी के देखना है। बिना फिफ्टी के कुछ ऐसा दिखेगा बेसिकली कहानी, ठीक है। बट हाँ, आपने देखा पिक्सल्स ख़राब हो चुके हैं थोड़े से, ठीक है। और जैसे इसमें दिखाऊँ मैं आपको, इसमें भी ज़ीरो पे देखते हैं तो पिक्सल्स ख़राब दिखेंगे, काफ़ी ख़राब हो चुके हैं पिक्सल्स, है ना, काफ़ी ख़राब है पिक्सल्स। और अगर हम इसमें देखें तो वन वन में ज़ीरो के साथ, तो वही चीज़ कहानी है ना। अब ये डार्क रेड आ रहा है विद this part, है ना, ये this is the thing, ठीक है। चलो, तो ये चीज़ I hope आपको समझ में आई होगी, है ना, this is the situation. तो it is not compulsory कि उसका सम वन ही होना चाहिए, बट it is suggested कि आप वो रखिए, that would be a good practice, ठीक है। बाकी आप इसके डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डाल सकते हैं, that is not at all a problem, ठीक है। और अगर सपोज मैं यहाँ पर ऐसा करता हूँ कि मैं इसको टू फिफ्टी फाइव से ज़्यादा डाल दूँ, सपोज मैं इसको पाँच सौ डाल दूँ, क्या डाल सकता हूँ ये भी चेक कर लेते हैं एक बार, पाँच सौ डाल सकता हूँ क्या मैं इसकी वैल्यू, ठीक है। तो येस बिल्कुल डाल सकता हूँ। टू फिफ्टी फाइव पे वाइट हो चुका है वो ऑलरेडी, टू फिफ्टी फाइव पर जितनी भी वैल्यू डालोगे वो वाइट ही हो जाएगा। और क्योंकि सिंपल सी बात है, जो भी वैल्यू डालोगे उसको वो टू फिफ्टी फाइव पे कन्वर्ट कर देगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्या मैं इसको नेगेटिव भी डाल सकता हूँ? Is this possible कि मैं इसको यहाँ माइनस फिफ्टी डाल दूँ? क्या माइनस फिफ्टी पॉसिबल है? तो यस, माइनस फिफ्टी भी पॉसिबल है, नेगेटिव की तरफ जा चुका है बेसिकली, ठीक है। तो नेगेटिव में इसको जीरो राउंड ऑफ कर दिया इसको, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो कोई बहुत ज़्यादा फर्क इसमें पड़ेगा नहीं, नेगेटिव वैल्यू भी डाल सकते हो। ओके, एक बार जरा जो हम वैल्यूज मतलब पार्ट कर रहे हैं, ये पार्ट पार्ट जो दे रहे हैं, क्या इसको मैं नेगेटिव कर सकता हूँ? Let's see, एक को करके देखते हैं, माइनस जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है, या माइनस वन करके देखते हैं। बेसिकली माइनस वन डाल सकते हैं क्या इसमें? Let's see minus one possible है कि नहीं है। सो माइनस वन में बिल्कुल पॉसिबल है, बट बिल्कुल ही अलग सी कहानी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। That is a different, all together different thing, ठीक है। दोनों को ही नेगेटिव डाल देते हैं, दोनों को ही नेगेटिव डाल देते हैं। Then जैसे कि सपोज इसको माइनस वन डाला, ठीक है, एंड इसको माइनस वन डाला, क्या ये चीज़ पॉसिबल है? तो ये देखिए प्योर ग्रीन बन चुका है, है ना। अच्छा, थोड़ा सा छोटा डालते हैं, काम करते हैं, ये बहुत बड़ा हो गया माइनस वन, ठीक है। थोड़ा सा माइनस में छोटा डाल के देखते हैं, which is minus minus zero point One minus zero point one, contribution बहुत कम हो जाएगा इसका। But see what is, what would be the thing, a completely different scenario है ना, ऑल टुगेदर डिफरेंट इमेज। ठीक है, तो इस तरीके से आप गामा वैल्यूज के साथ एक्सप्लोर करिए, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डालिए, ठीक है, गामा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डालिए, ठीक है, अल्फा की, बीटा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डालिए, and you can just enjoy. अच्छा, हम एक काम और कर सकते हैं, मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग इसमें प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, तो आगे मैं दिखाऊंगा, अगर वो प्रोजेक्ट्स हम बनाएंगे तो आपको मैं इस, उसमें आगे बताऊंगा चीज़ें। ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा प्रोजेक्ट बन सकता है, क्योंकि ये सारी इमेजेस ब्लेंड करने के बाद जो इमेजेस आप देख रहे हो वो इमेजेस को ऑब्जर्व करने के लिए, है ना, मजे करने के लिए उनके साथ एक अलग ही चीज़ एग्जिस्ट करती है, वो कराएंगे आपको, ठीक है, आगे। बट फिलहाल I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। What is blending, blending part is clear. Blending समझ में आ गया होगा कि बेसिकली ब्लेंडिंग है क्या, क्या करना चाह रहे हैं, क्यों करना चाह रहे हैं, क्या हो रहा है उससे। So I hope blending is completely fine, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब फिलहाल हम क्या करते हैं, इसको कर लेते हैं सेव। ठीक है, so this was basically your image blending, जो I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये मैंने फिलहाल बंद कर दिया है और क्रोम भी बंद कर लेते हैं, ओपन सीवी डॉक्यूमेंटेशन भी हमारा काम हो चुका है। ठीक है, सो I hope blending आपने मजा आया होगा, आपको एंजॉय किया होगा, आपने एडिशन, दो इमेजेस का एडिशन आपने एंजॉय किया होगा, किस तरीके से हम कर सकते हैं। ना just do that on your own, खुद से करिए और, और डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस डालिए, अल्फा बीटा चेंज करिए, गामा चेंज करिए एंड डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि कैसा रहा आपको ये वीडियो, पसंद आया नहीं आया, मजा आया नहीं आया, चीज़ें देखने में, प्रैक्टिकल करने में मजा आ रहा है नहीं आ रहा ये चीज़। ठीक है, तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ठीक है, फॉर now अभी हम इस वीडियो को एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चीज लाएंगे, वो और इंटरेस्टिंग कहानी है, काफी इंटरेस्टिंग चीज है, तो वो आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में मैं लेके आऊंगा। फॉर now हम अभी करते हैं इस वीडियो को एंड। ठीक है, चलते हैं अपनी स्लाइड्स पे और वीडियो करते हैं कंप्लीट। ठीक है, चलिए। Okay guys, so I hope आपको थियोरेटिकली प्रैक्टिकली समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपकी image blending होती है। तो एक इमेज को कैसे हम दूसरी इमेज के साथ मर्ज कर सकते हैं बाय एडिशन, वो समझ में आ गया। इसके अलावा और भी कुछ ऑपरेशंस एग्जिस्ट करते हैं जिसका हमने अभी जो डॉक्यूमेंटेशन देखा था उसमें रीड कर लिया था, that was bitwise operation. अब वो बिटवाइज ऑपरेशंस क्या हैं, कैसे परफॉर्म होते हैं, क्या क्या करना है, वो सब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट आने वाली वीडियो के लिए वेट करिएगा। फॉर now हम बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगी क्या भाई, hundred percent free high quality education from the top educators of India in these top courses of ours, which is CBSE English medium, NTSE, Olympiad, CUET, spoken English, CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board. ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो आपको मिल जाएंगे हमारे इन तीन प्लेटफॉर्म पे, which is भाई magnet brains हमारा यूट्यूब चैनल है, गो एंड सब्सक्राइब that. फिर है हमारा ऐप जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, नाम magnet brains ही है। फिर है हमारी वेबसाइट जिसके लिए आप एड्रेस बार में डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, which is W W W dot magnet brains dot com. ठीक है, अब इन तीनों ही प्लेटफॉर्म्स पे आपको मिल जाएगी भाई hundred percent free high quality education. Free education है मतलब यहाँ पे किसी भी टाइप का आपको साइन इन नहीं करना है, लॉग इन नहीं करना है, किसी भी टाइप का कूपन कोड नहीं लगाना है, किसी भी टाइप का बाय नाउ नहीं करना है, कुछ भी बाय नाउ की कहानी है ही नहीं। फ्री ऑफ कॉस्ट तीनों प्लेटफॉर्म पे कंटेंट अवेलेबल है और कंप्लीट अवेलेबल है, A to Z complete course available है। तो आपको उसकी भी चिंता नहीं करनी है कि भाई कहीं एक दो वीडियो तो नहीं है, सिर्फ डेमो वेमो चल रहा है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कंप्लीट कोर्स है तीनों प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। So go and fetch that. So hundred percent free education and इसके साथ भाई बुक्स एंड ई बुक्स भी अवेलेबल है Magnet Brains की तरफ से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Go and check that out, ठीक है। एंड जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं यार वो नोट्स फॉर्मेट में भी अवेलेबल है, तो अगर आपको वो चाहिए कंटेंट तो वो भी आप फेच कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक अवेलेबल है, so you can go and check that as well. And बाकी यार just stay connected with us on our social media platform which is YouTube, Facebook, Instagram, Twitter and Telegram. हर जगह है भाई हम लोग, so you can stay connected with us everywhere, ताकि कभी भी कोई भी नया कोर्स आए, कोई भी नई वीडियो आए तो तुरंत आपको पता चल जाए। और गाइज अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियोस अच्छी लग रही है, प्लेलिस्ट पसंद आ रही है, अगर आपको लगता है कि आप हर रोज हमसे कुछ नया सीख रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आपको आपके एग्जाम्स में हेल्प हो रही है हमारी वजह से, सो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के साथ जुड़े रहिए। Because हम लाते हैं आपके लिए किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक हर कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, हर कोर्स में हम आपके साथ हैं। सो वी एक्सपेक्ट आप भी हमारे साथ इस तरीके से बने रहेंगे, राइट। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you very much.